हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इंटरनेट एंड वेब डिजाइनिंग के नेक्स्ट टॉपिक इंटरनेट और वर्सेस इंट्रानेट के बीच जो डिफरेंस है और इनके बीच जो सिमिलरिटी है, समानताएं हैं, वो हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे कि इंटरनेट क्या होता है, इसके बाद इंट्रानेट क्या है और इनके बीच कौन-कौन से अंतर हैं, कौन-कौन से डिफरेंस है। यहाँ पे जैसे हम देख लेते हैं, सबसे पहले इंटरनेट। तो इंटरनेट क्या होता है कि एक International नेटवर्क है, या अपन इसे क्या है ग्लोबल नेटवर्क बोल सकते हैं। और इसमें क्या होता है, मल्टीपल जो local network, wide area network या मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क होते हैं, इनका कलेक्शन होता है। और इसमें क्या है, जो बहुत सारे कंप्यूटर्स होते हैं उनके बीच जो इंफॉर्मेशन है वो शेयर की जाती है। साथ ही क्या होता है कि इसका यूज करके हम इंफॉर्मेशन जैसे आपका कोई डेटा है, फाइल्स हैं, ऑडियो या वीडियो है, तो इन्हें हम क्या कर सकते हैं, शेयर, सेंड या रिसीव कर सकते हैं। अब ये सेंड या रिसीव करने के लिए हम वायर्ड या वायरलेस दोनों प्रकार के कम्युनिकेशन सिस्टम का यूज कर सकते हैं, यानी वायर के थ्रू भी कर सकते हैं और वायरलेस जैसे वाईफाई का यूज करके भी कर सकते हैं। अब इंटरनेट प्रोवाइड करने के लिए क्या होता है कि जो यहाँ पे क्या होती हैं, टेलीफोन कंपनियां होती हैं आपकी, वो फाइबर ऑप्टिक केबल के माध्यम से क्या है यहाँ पे इंटरनेट की सर्विस प्रोवाइड करती हैं। साथ ही यदि आप क्या है इंटरनेट में आप कोई उनकी सिम यूज करते हैं तो उससे भी आपको क्या करते हैं, वो सर्विस देते हैं। आज के टाइम में क्या होता है कि इंटरनेट का यूज सबसे ज्यादा कम्युनिकेशन और इंफॉर्मेशन को शेयर करने के लिए, यानी कोई डेटा है, डेटा को शेयर करने के लिए होता है। साथ ही क्या होता है कि ये जो इंटरनेट है ये एक पब्लिक नेटवर्क है। ये क्या है, एक पब्लिक नेटवर्क है जिसे आज के टाइम में हर कोई यूज कर सकता है। और साथ ही क्या है, अपने इंफॉर्मेशन को, अपने डेटा को शेयर कर सकता है, एक दूसरे के साथ कम्युनिकेशन कर सकता है। तो यहाँ पे क्या इंटरनेट एक लार्ज एरिया में, यानी एक बड़े एरिया में काम करता है, जिसमें जो छोटे-छोटे नेटवर्क होते हैं उन सभी का यहाँ पे क्या है, कलेक्शन कहलाता है। और ये क्या है, एक पब्लिक नेटवर्क है और International नेटवर्क है। इसके बाद हम यहाँ पे समझेंगे कि इंट्रानेट क्या होता है। तो यहाँ पे अपन देखते हैं इंट्रानेट का। तो इंट्रानेट क्या होता है कि यह एक इंटरनेट का एक पार्ट होता है। ये क्या होता है, इंटरनेट, इंटरनेट का एक पार्ट होता है जो जिसमें अपन बोल सकते हैं यहाँ पे कि इंटरनेट में क्या है, जो लोकल एरिया कहीं पे यूज होता है, यानी लोकल एरिया नेटवर्क का यूज कर सकते हैं, मेट्रोपॉलिटन का यूज कर सकते हैं। तो अपन क्या एक लोकल एरिया के अंतर्गत या पर्टिकुलर किसी इंस्टीट्यूट, ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी के अंदर अंदर में क्या करते हैं, हम आपस में कंप्यूटर को कनेक्ट करते हैं और उस इंफॉर्मेशन को सिर्फ उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ही रखते हैं, तो उसे यहाँ पे क्या बोला जाता है, इंट्रानेट नेटवर्क बोला जाता है।
साथ ही इंटरनेट में क्या होता है, जो फाइल शेयरिंग या फोल्डर शेयरिंग होती है ये सिर्फ एक ऑर्गेनाइजेशन या फर्म के अंदर ही होती है, इसे बाहर का कोई भी यूजर यहाँ पे एक्सेस नहीं कर सकता है। साथ ही यहाँ पे क्या है, इसमें अनऑथराइज एक्सेस नहीं हो सकती, यानी जो ऑथराइज्ड यूजर है उस कंपनी के या ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर होते हैं, सिर्फ वही क्या कर सकते हैं, यहाँ पे डेटा को एक्सेस कर सकते हैं। और साथ ही उनके पास परमिशन होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे क्या हमारे सिस्टम में भी फायरवॉल सिक्योरिटी होती है, तो उसमें अपन क्या कर सकते हैं, यदि हम अपने सिस्टम में किसी भी फाइल के शेयरिंग ऑप्शन यहाँ पे ऑन करते हैं तभी कोई दूसरा यूजर क्या कर सकता है, उस फाइल को एक्सेस कर सकते हैं। अगर वो फाइल वहाँ पे क्या शेयरिंग ऑप्शन ऑन यहाँ पे क्या ऑफ है, तो कोई भी यूजर चाहे वो कंपनी के अंदर का ही हो, बिना परमिशन के वहाँ पे भी एक्सेस नहीं कर सकता है। इसके साथ ही क्या होता है कि इंटरनेट का यूज जो है कंप्यूटर में किसी फर्म या ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो उनकी लोकल फाइल्स होती हैं, डॉक्यूमेंट्स होते हैं या कोई डेटा होता है, इंफॉर्मेशन है, ये आपस में शेयर करने के लिए किया जाता है। साथ ही ये क्या होता है कि यह एक से, सेफ होता है, सिक्योर होता है, क्योंकि सिर्फ क्या है जो अनाथ यहाँ पे क्या ऑथराइज यूजर है, कंपनी के मेंबर है, सिर्फ वही एक्सेस कर पाते हैं, पब्लिक एक्सेस इसमें नहीं होता है। और इसके अंतर्गत हम क्या कर सकते हैं, लोकल एरिया के अंतर्गत यहाँ पे मेल कर सकते, ईमेल कर सकते हैं, इंटरनेट मेल भेज सकते हैं और ए, कुछ भी डेटा अपन ए, अपनी कंपनी के अंदर का सर्च कर सकते हैं, साथ ही डेटा स्टोर कर सकते हैं। तो ये सब प्रोसेस जो है इंटरनेट के अंदर होती है। तो इंटरनेट में क्या है, एक लोकल एरिया के अंदर यानी पर्टिकुलर किसी फर्म या ऑर्गेनाइजेशन में होता है, जबकि इंटरनेट में क्या होता है कि एक वर्ल्ड एरिया वर्ल्ड एरिया में होता है, जो क्या है एक पब्लिक नेटवर्क है और जिसे हर कोई एक्सेस कर सकता है। अब इसके बाद अपन नेक्स्ट आते हैं, तो यहाँ पे हम देखेंगे कि इंटरनेट और इंट्रानेट में अंतर क्या होता है, डिफरेंस क्या होता है। तो इसमें अपन समझ लेते हैं एक एक करके। सबसे पहले यहाँ पे होता है कि जैसा आप देख सकते हो कि कंप्यूटर क्या है, मल्टीपल नेटवर्क्स को एक साथ जोड़ता है, यानी बहुत सारे जो नेटवर्क्स हैं उनका कलेक्शन, नेटवर्क्स ऑफ नेटवर्क कहा जाता है। तो ये क्या इंटरनेट होता है। जबकि इंटरनेट क्या होता है, इंटरनेट का एक हिस्सा होता है या पार्ट होता है जो किसी एक विशेष विशेष जो पर्टिकुलर फर्म है या ऑर्गेनाइजेशन है उसके यहाँ पे क्या है ऑनरशिप में काम करता है। इसके बाद यहाँ पे इंटरनेट में क्या है कि कोई भी यूजर इंटरनेट का यूज कर सकता है, लेकिन इंट्रानेट में क्या होता है, और जो ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर हैं, पर्टिकुलर मेंबर जिसके पास एक्सेस एक्सेसिबिलिटी होती है, सिर्फ वही यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इंटरनेट का यूज कर सकते हैं या उनके सिस्टम को एक्सेस कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे क्या होता है कि जो इंट्रानेट है वो यहाँ पे इंटरनेट इंट्रानेट की तुलना में कंपैर इसके क्या है, इंटरनेट के कंपैरिजन में कम सिक्योर होता है, जबकि क्या होता है जो इंटरनेट है वो यहाँ पे अधिक सिक्योर होता है।
इसी के साथ ही क्या होता है कि जो इंटर, इंटरनेट में है यहाँ पे अनलिमिटेड यूजर होते हैं, यानी जितने चाहे उतने यहाँ पे यूजर्स डेटा को एक्सेस कर सकते हैं या शेयर कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, जब अपन इंटर इंट्रानेट पे आते हैं तो इंट्रानेट में यहाँ पे लिमिटेड यूजर होते हैं, यानी यहाँ पे क्या होते हैं, लिमिटेड यूजर होते हैं और कुछ ही मेंबर यहाँ पे क्या है डेटा को एक्सेस कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे क्या होता है कि इंटर, इंटरनेट में ट्रैफिक अधिक, अधिक होता है, क्योंकि अब ज्यादा से ज्यादा लोग यहाँ पे डेटा को एक्सेस करेंगे तो ट्रैफिक यहाँ पे बढ़ेगा और किसी भी रिक्वेस्ट को या रिस्पॉन्स को आने में क्या है टाइम लगेगा। जबकि इसके कंपैरिजन में क्या होता है, इंटरनेट में ट्रैफिक कम होता है क्योंकि यहाँ पे यूजर कम होते हैं। इसके बाद यहाँ पे क्या आता है कि आपका जो इंटरनेट है वो एक क्या है, पब्लिक नेटवर्क है जिसे हर कोई एक्सेस कर सकता है। जबकि इंटरनेट क्या होता है, यहाँ पे एक प्राइवेट नेटवर्क है और जिसे जो ऑर्गेनाइजेशन या फर्म के मेंबर होते हैं सिर्फ वही यहाँ पे एक्सेस कर पाते हैं। इसके यहाँ साथ ही यहाँ पे क्या है कुछ और भी डिफरेंस है वो अपन देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे दिया है कि इसमें क्या है, जो इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे असीमित होती है और साथ ही क्या है इसे सब कोई देख सकते हैं। तो इंटरनेट में जो भी चीजें आप एक्सेस यहाँ पे क्या शेयर करते हो, जैसे आप मान के चलो Facebook में जाते हो और Facebook में कोई डेटा आप शेयर करते हो तो उसमें क्या है वो एक पब्लिक प्लेटफॉर्म है और यदि आप पब्लिकली उसे किसी भी इंफॉर्मेशन को वहाँ पे शेयर करते हो तो उसे क्या हर कोई वहाँ पे एक्सेस कर सकता है। जबकि यहाँ पे क्या होता है इंटरनेट में ये एक लिमिटेड होता है और इसे क्या है यदि कोई इंफॉर्मेशन आप वो पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन की वेबसाइट में डालते हैं तो सिर्फ क्या होता है उसके जो मेंबर है वही वहां पे देख पाते हैं। इसके साथ ही यहाँ पे क्या होता है कि जो इंटरनेट है इसमें हजारों सर्वर होते हैं, यानी ये क्या बहुत बड़ा सर्व, बहुत सारे सर्वरों का कलेक्शन कहलाता है। यानी हर कंपनी का यहाँ पे क्या अलग अलग सर्वर होंगे, वो फिर आपस में मिलके यहाँ पे क्या करते हैं डेटा को शेयर करते हैं। जैसे क्या होता है गूगल का सर्वर अलग है, अमेजॉन का अलग है, तो ये लोग क्या क्या आप पर्टिकुलर क्या है ये आपस में कनेक्टेड है, तो जब भी आप क्या किसी भी डेटा को सर्च करते हैं तो वो आपको आसानी से मिल जाते हैं। इसके कंपैरिजन क्या होता है इंटरनेट में जो सर्वर है वो लिमिटेड होता है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ हमें क्या है एक फर्म या ऑर्गेनाइजेशन के डेटा स्टोर करना है, तो वहां पे हमें बड़े सर्वर की जरूरत नहीं होती है। इसके बाद यहाँ पे आता है कि जो इंटरनेट है वो क्या है नेटवर्क्स ऑफ नेटवर्क होता है, यानी मल्टीपल नेटवर्क का कलेक्शन होता है। अब नेटवर्क क्या होता है, तो नेटवर्क अपन नॉर्मली जो यूज करते हैं वो यहाँ पे थ्री टाइप्स के होते हैं, local area network, metropolitan area network और वाइड एरिया नेटवर्क। तो ये तीनों नेटवर्क का क्या है जो कलेक्शन है वो यहाँ पे क्या होता है इंटरनेट कहलाता है।
जबकि इंट्रानेट में क्या होता है कि इसमें सिर्फ जो लोकल एरिया नेटवर्क है उसका यूज होता है, जिसमें हम पर्टिकुलर किसी कंपनी के जो कंप्यूटर है उनको आपस में कनेक्ट करके रखते हैं। इसके बाद यहाँ पे आता है कि इंटरनेट का कोई भी मालिक नहीं होता है या इसका कोई भी ऑनर नहीं होता है, जबकि इंट्रानेट का क्या है, कोई ना कोई मालिक अवश्य होता है, क्योंकि इंट्रानेट क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी में यूज होता है और उस कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन का कोई ना कोई वहां पे मालिक या ऑनर होता है। इसके साथ ही यहाँ पे आता है कि इंटरनेट में क्या है, किसी भी वेबसाइट को चलाने के लिए हमें क्या है, वेब सर्वर पर उसे अपलोड करना पड़ता है और इसके लिए एक वेब स्पेस की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पे क्या है, जब भी अपन क्या करते हैं, कोई भी वेबसाइट बनाते हैं तो उसे ऑनलाइन पब्लिश करने के लिए हमें क्या है, यहाँ पे वेब स्पेस की जरूरत होती है, इंटरनेट स्पेस की जरूरत होती है। जबकि इसके कंपैरिजन में इंटरनेट में हमें वेब स्पेस की जरूरत नहीं होती है, हम अपने लोकल सर्वर का यूज करके ही उसे वहां पे होस्ट कर सकते हैं और हमारे, जिससे हमें क्या, हमारे जो मेंबर हैं कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन के, वो वहां पे उस वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ पे आता है कि जो इंटरनेट का यूज है ये बड़े पैमाने में किया जाता है, यानी एक लार्ज एरिया पे इंटरनेट का यूज होता है। लेकिन जो इंटरनेट का यूज है एक लोग यहाँ पे क्या है, छोटे पैमाने में होता है, यानी जो छोटी कंपनी, जो कंपनियां होती हैं या पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, सिर्फ वो अपने यूज के लिए इंटरनेट का यूज करती हैं। लेकिन इंटरनेट में क्या बहुत सारे अलग अलग कंपनियों का डेटा होता है, लोगों का डेटा होता है, इसलिए ये क्या है, एक बड़े पैमाने में काम करता है। तो ये थे डिफरेंस इंटरनेट और इंट्रानेट के बीच। अब अपन इसमें कुछ चीजें देखेंगे कि दोनों में यहाँ पे क्या है, सिमिलर क्या है, सिमिलरिटी इसमें कौन कौन सी है, कौन सी समानताएं हैं। तो इसमें जैसे दो तीन पॉइंट यहाँ पे दिए हुए हैं। सबसे पहला पॉइंट इसमें दिया है कि इंटरनेट और इंट्रानेट दोनों को किसी भी ब्राउजर का यूज करके एक्सेस किया जाता है। यानी यहाँ पे क्या है, आपको कोई भी वेबसाइट एक्सेस करनी है, चाहे वो इंटर इंटरनेट की वेबसाइट हो या इंट्रानेट की वेबसाइट हो, तो उसके लिए आपको यहाँ पे ब्राउजर की जरूरत पड़ती है। पहला पहली सिमिलरिटी ये हो गई। सेकेंड यहाँ पे क्या होता है कि डेटा ट्रांसफर करने के लिए वे इंटरनेट प्रोटोकॉल का यूज करते हैं। तो जब अपन ब्राउजर यूज यूज करेंगे तो ब्राउजर यूज करने में ही हमें क्या है, अगर डेटा एक्सेस करना है तो उसके लिए चाहे वो हमारा लोकल सर्वर हो या इंटरनेट पे यूज यूज होने वाला वेब स्पेस हो या वेब सर्वर हो, दोनों में हमें क्या है, इंटरनेट प्रोटोकॉल की जरूरत होती है, क्योंकि यही इंटरनेट प्रोटोकॉल बताता है कि किस सिस्टम से रिक्वेस्ट आ रही है और कहाँ पे रिस्पॉन्स भेजना है।
इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट जो आता है वो है कि दोनों का यूज नेटवर्क पर यूजर के साथ इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए होता है। तो लास्ट इसमें जो सिमिलरिटी है वो क्या है कि चाहे आप इंटरनेट का यूज करो या इंटर इंट्रानेट का यूज करो, दोनों में आपको करना क्या है, इंफॉर्मेशन ही शेयर करना है या डेटा ही शेयर करना है। तो ये थी इंटरनेट और इंट्रानेट के बीच में समानताएं, और साथ ही हमने देखा कि इनमें कौन-कौन से अंतर हैं। तो आज की क्लास में इतना ही था। नेक्स्ट क्लास में हम इसके नेक्स्ट टॉपिक पर डिस्कशन करेंगे।